फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो हम चैंपियंस लीग क्वालिफायर्स का बड़ा मैच कवर करने वाले हैं वो खेला जाएगा AS Monaco versus PSV Eindhoven के बीच। मैच का वेन्यू होगा मोनाको, किक ऑफ होगा रात में 11:30 पीएम पे। अब दोस्तों ये मैच है चैंपियंस लीग का क्वालिफायर्स मैच, यानी कि ये दो टीम्स का ये पहला लेग होने वाला है, इसके बाद सेकंड लेग होगा और उस दोनों लेग के जो रिजल्ट होंगे उसको मिला के जो टीम जीतेगी ना वो नेक्स्ट राउंड में पहुंचेगी और फिर उनको नेक्स्ट राउंड में किसी एक और टीम से भिड़ना होगा और अगर वहाँ पे ये टीम जीत जाती है तो ये चैंपियंस लीग के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। तो यहाँ पे मैच होने वाला है एएस मोनाको का, जो कि लीग वन यानी कि फ्रेंच लीग है जहाँ पीएसजी, लील ये सब क्लब खेलते हैं, वहाँ की टॉप थ्री फोर टीम्स में काउंट होती है। और इनका मैच है PSV Eindhoven से, जो कि डच लीग जो नीदरलैंड में होती है वहाँ की one of the best team मानी जाती है अलोंग साइड आयक्स। तो बड़ा मैच होने वाला है, दो अपनी अपनी कंट्रीज की स्ट्रॉन्ग टीम्स के बीच ये मैच रहेगा। अब पहला मैच मोनाको के घर में है, बाकी यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट तो नहीं है, बट मोनाको के घर में ये मैच है तो मेरे अकॉर्डिंग मे बी स्लाइट फेवरेट यहाँ पे मोनाको होगी। ऑल्दो मैं बहुत ज़्यादा श्योर नहीं हूँ क्योंकि मोनाको पूरी तरह से PSV Eindhoven को हराने में केपेबल है और PSV Eindhoven के पास भी इतनी क्वालिटी है कि वो पूरी तरह से मोनाको को हरा सकती है। तो मेरे अकॉर्डिंग कोई क्लियर कट फेवरेट तो नहीं है, बट मैं मोनाको को सिर्फ उनके होम एडवांटेज की वजह से यहाँ पे स्लाइट फेवरेट कह रहा हूँ। फिलहाल मोनाको का अभी तक सीजन स्टार्ट नहीं हुआ है, जो भी उन्होंने रिसेंट मैचेस खेले हैं वो फ्रेंडलीज में खेले हैं, लेकिन PSV Eindhoven का क्या है ना, डच लीग तो स्टार्ट नहीं हुई, लेकिन उन्होंने एक सुपर कप का फाइनल खेला अपने वहाँ आर्च राइवल आयक्स से, और उस मैच में PSV ने फाइव थ्री के मार्जिन से आयक्स को थ्रैश कर दिया एक तरीके से। ऑल्दो उन्होंने पांच गोल मारे लेकिन तीन गोल कंसीड भी किए। इससे हमें पता चलता है डिफेंसिव वाइज कहीं ना कहीं ये टीम गोल कंसीड कर सकती है, लेकिन अटैकिंग वाइज ये टीम बहुत स्ट्रांग है। ये मोनाको या इनके आसपास के जिनके लेवल के जितने भी अपोनेंट है उनको अच्छी खासी फाइट दे सकती है। फिलहाल ये मैच था जो फाइव थ्री हुआ था, टिल करके इनका एक न्यू फॉरवर्ड है, डच लीग के किसी छोटे क्लब से साइन किया, उस बंदे ने पहले ही मैच में हैट्रिक मारी थी और पिछला जो जिस क्लब से आया है वहाँ भी काफ़ी गोल मार के आया है। गापको जो लास्ट सीजन का इनका टेलिस्मैन है, इस प्लेयर ने एक गोल मारा था। सिमंस जो पीएसजी से आया है इसने गोल मारा था। गापको ने दो असिस्ट भी दिए थे, लूक डियोंग और वेरमैन का असिस्ट आया था। तो ये अभी रिसेंट रिजल्ट है PSV का, अभी दो तीन दिन पहले ये मैच हुआ है। बाकी मैंने बता दिया इस मैच में स्मॉल लीग में मैं स्लाइड एडवांटेज, ऑल्दो मैं क्लियर कट फेवरेट नहीं करूँ, हल्का सा एडवांटेज मोनाको को देके अपनी टीम बनाऊंगा। जहां तक चांस है मैं एक बैलेंस टीम बनाने की कोशिश करूंगा। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं कुछ कॉम्बिनेशन मोनाको, कुछ PSV और कुछ ड्रॉ वाले कॉम्बिनेशन ले आना, जिसमें जीरो जीरो ड्रॉ के एक दो कॉम्बिनेशन जरूर ले आना। यहाँ पे चांसेस है कि पहले लेग में जीरो जीरो ड्रॉ देखने को मिल सकता है। तो अभी प्रोबेबल लाइनअप देखने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए आपको जुड़ना है हमारे Telegram Channel से। तो Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू के आसपास सब साला चैनल आपको मिल जाएगा। तो प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले बात कर लेते हैं मोनेको की। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट तो नहीं है। अगर मैं छः प्लेयर मोनेको के पिक करूंगा, मैं पांच प्लेयर पिक करूंगा पीएसवी के, जिससे कि एक बैलेंस बन जाएगा। वैसे मैं स्लाइट एडवांटेज मोनेको को दे रहा हूँ, तो मैं सिक्स फाइव का combination in favour of Monaco ले रहा हूँ। ऐसा भी हो सकता है अगर मेरे को पीएसवी का लाइनअप हल्का लगता है, मैं सेवन फोर का कॉम्बिनेशन भी ले आऊँ मोनेको के फेवर में। तो पहले मोनेको की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। नोबल इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे एग्विलार, डिसासी, मारिपेन और सायो हेनरिक्स। अब मुझे क्लीन शीट आती हुई किसी की दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि मोनेको का डिफेंस भी मुझे उतना सॉलिड नहीं लगता और पीएसवी का डिफेंस भी उतना सॉलिड नहीं है। दोनों के पास डिसेंट अटैकर है, दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट गोल हिट कर सकते हैं, बट मुझे ज़्यादा क्वालिटी डिफेंस में मोनेको के नजर आ रही है और मेरे अकॉर्डिंग ये बॉल पोजीशन भी डोमिनेट करेंगे। तो मैं अभी के लिए थोड़े ज़्यादा डिफेंडर इनके पिक कर रहा हूँ। मैं इन चार में तीन मोनेको के लिए आ रहा हूँ, लेकिन एक या दो डिफेंडर मैं अपोनेंट से भी ले जाऊँगा। आपको लगता है ज़्यादा ही एक बैलेंस बनाना है तो मोनेको के भी दो डिफेंडर कर लेना और दो आप पीएससी के भी पिक पीएसवी के भी पिक कर लेना। और कोई श्योर है कि मोनेको क्लीन शीट रख लेगी और चाहे तो चारों के चारों डिफेंडर भी ले जा सकता है। मैक्सिमम बंदे आपको आज के मैच में हो सकता है मोनेको फीवर की टीम ले आए। स्मॉल लीग में आपको चार डिफेंडर वाले प्लेयर काफ़ी दिखेंगे जो बंदे मोनेको के चारों डिफेंडर पिक करके गए हैं। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस है Caio Henrique and Aguilar. Caio Henrique attacking wise बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इस पोजीशन से कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं, डिफेंसिव वाइज डिसेंट है। लेकिन एग्विलार जो है ना, इनके डिफेंसिव नंबर बहुत ज़्यादा सॉलिड है लास्ट दो सीजन से, तो मैं इन दोनों को श्योरली पिक करने वाला हूँ। मेरी थर्ड चॉइस डिसासी या मारीपन में कोई एक रहेगा। यहाँ पे एक प्रॉपर फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, दोनों हेडर में सॉलिड है, दोनों के डिफेंसिव नंबर लगभग इक्वल से हैं और पासेस वगैरह भी करेंगे। तो यहाँ पे आपका कॉल है। फिलहाल के लिए मैं मारीपन के साथ गया हूँ, बट आप चाहे तो यहाँ पे इनके प्लेस में डिसासी के साथ भी जा सकते हैं। मटाजो मैं इग्नोर कर रहा हूँ, कुछ खास नंबर्स मुझे नहीं लगे, मैं फोफाना को भी करूँगा। अब मोनेको में क्या हुआ ना, इस सीजन चुआमेनी जो उनके स्टार थे लास्ट सीजन के, वो रियल मैड्रिड जा चुके हैं एक हाई ट्रांसफर फीस से, तो उनकी एब्सेंस में ना इस सीजन फोफाना पे रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जो चुआमेनी के साथ पिछले सीजन तक डबल पिवट यानी कि दो नंबर एट खेलते थे, सेंट्रल मिडफील्ड में खेलते थे। इस सीजन आई थिंक एक प्रॉपर डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर की तरह खेलेंगे फोफाना और इनके टैकलिंग इंटरसेप्शन नंबर भी अच्छे हैं, तो फोफाना मिडफील्ड में आपके लिए एक अच्छे खासे ऑप्शन हो सकते हैं। वैसे मैंने अभी के लिए पिक तो नहीं किए हैं, बट श्योरली फोफाना आपके लिए टॉप ऑप्शन होंगे मिडफील्ड सेक्शन में, जो मेरे अकॉर्डिंग विदाउट गोल असिस्ट बीस से तीस पॉइंट तो दे ही सकते हैं। अब मैं आपको दो मस्ट पिक प्लेयर बताता हूँ, एक है वाइजम बेनियदर और दूसरे अलेक्जेंडर गोलोविन। आई थिंक ये दोनों हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहनी चाहिए। बेनियदर मोनेको मोनेको के टेलिस्मैन है, लास्ट तीन चार तीन चार सीजन से हर सीजन ये लीग वन में ट्वेंटी फाइव प्लस या ट्वेंटी प्लस गोल मार रहे हैं, बहुत बड़ा नाम है फ्रेंच फुटबॉल में, तो मैं बेनियदर को श्योरली पिक करूंगा। पेनल्टी टेकर भी यही है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी इस मैच में टॉप ऑप्शन होंगे। मैं गोलोविन को भी श्योरली पिक करूंगा, अच्छा प्लेयर है, क्रिएटिविटी बहुत है, पिछला सीजन उतना अप टू the mark नहीं किया लेकिन क्रिएटिव प्लेयर है, गोल असिस्ट भी कर सकता है, कॉर्नर किक वगैरह भी लेता है, तो मैं बेनियदर हो गया, गोलोविन हो गया, इन दोनों को श्योरली पिक करने वाला हूँ। एक प्लेयर और डिसेंट है वेंडरसन नाम का, ये कभी कभी ऐसा विंग बैक भी खेलता है, बट अभी मैं पिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इनसे ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल रहे हैं, तो आप वेंडरसन को जीएल में ट्राई कर सकते हैं। अब मेरा इस मैच में पंट पिक होने वाला है टकुमी मिनामिनो, जो इनकी न्यू साइनिंग है, लिवरपूल से यहाँ पे आए हैं और फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। मिनामिनो लिवरपूल में ऐसा नहीं था, वो बहुत खराब परफॉर्मेंस था, तब लिवरपूल ने उनको सेल किया। वहाँ पे उनको जब भी चांसेस मिलते थे अच्छा करते थे। जैपनीज इंटरनेशनल है, गोल असिस्ट मारने में केपेबल है, लेकिन वहाँ पे ना एक एक स्पॉट में इतने सारे प्लेयर्स थे कि मिनामिनो को सही से गेम टाइम नहीं मिल पा रहा था, इस वजह से लिवरपूल ने उनको सेल कर दिया। अब मेरे अकॉर्डिंग इस सीजन मोनाको में अच्छा गेम टाइम भी मिलेगा, इनके अंदर क्वालिटी और पोटेंशियल दोनों है और गोल असिस्ट कर सकते हैं। तो इस मैच में मैं इनको डेब्यू पे ही पंट ले रहा हूँ, बट आपको लगता है अभी डेब्यू है, थोड़ा टाइम लगेगा इनको यहाँ न्यू सराउंडिंग में एडजस्ट होने में, अच्छा नहीं कर पाएंगे। सिंपली आप इनको हटा के तो वेंडरसन पे पंट ले सकते हैं या आप सेफ फोफाना के साथ जा सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैं मिनामिनो पे यहाँ पे पंट ले रहा हूँ इस मैच में। हाँ, एक प्लेयर और है केविन वोलैंड नाम के, अगर मिनामिनो के प्लेस में केविन वोलैंड स्टार्ट करते हैं तो आप सिंपली वोलैंड को पिक कर लेना। तो ये एएस मोनाको की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी का मैंने बता दिया, बेनेदर इनके पेनाल्टी टेकर हैं। बाकी अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में, वहां से जुड़ के आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं अपोनेंट PSV Eindhoven की। तो बेनितेज इनके गोलकीपर होंगे, अभी अभी नीस से यहाँ पे ट्रांसफर लेके आए, अच्छे गोलकीपर हैं। मैं एज्यूम कर रहा हूँ अपने घर में मोनाको ज़्यादा पोजीशन डोमिनेट करेगी, ज़्यादा अटैक कर सकती है, तो मैं अभी के लिए बेनितेज के साथ जा रहा हूँ। बट आप चाहें तो यहाँ पे नोबल भी पिक कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आने वाला। मेरे अकॉर्डिंग दोनों जगह से अटैक आएगा तो कोई भी गोलकीपर अच्छे सेव्स कर सकता है, बट फिलहाल के लिए मैं बेनिटेज के साथ गया हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, किम जेन होवर, टेजे ओबिस्पो और फिलिप मैक्स। अब मैं तीन डिफेंडर वहां से पिक कर रहा हूँ, एक या दो मैं यहाँ से भी ले आऊँगा। उस केस में मेरी टॉप टू चॉइस इनके दोनों फुल बैक्स रहेंगे, होवर और Max. Max last to last season तक बुंदेसलीगा में खेलते थे, बहुत ज़्यादा गोल असिस्ट करते थे। पिछले सीजन PSV में आए, ऑल्दो उतने गोल असिस्ट नहीं आए, लेकिन अटैकिंग वाइज बहुत अच्छे हैं, फ्री किक कॉर्नर किक भी बहुत अच्छी लेते हैं। बट अभी के लिए मैं जा रहा हूँ होवर के साथ, जो इनकी new signing I think loan में यहाँ पे आए। ये पिछले सीजन वुल्स में खेलते थे प्रीमियर लीग में, जो वोल्वरहैम्पटन वंडर्स क्लब खेलता है। ऑल्दो वहाँ पे ज़्यादा मौके नहीं मिलते थे, लेकिन जितने भी इनको चांसेस मिलते थे ना, ये डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा सॉलिड मुझे लगे, बहुत टैकल्स इंटरसेप्शन करते थे और अटैकिंग वाइज भी डिसेंट थे। तो अभी के लिए मेरी नंबर वन चॉइस होवर है, सेकंड मैक्स है। अगर मेरे को एक चूज करना है मैं होवर के साथ जाऊँगा, बट आप चाहे तो दोनों को पिक कर सकते हैं, या आपको लगता है होवर अच्छा नहीं कर पाएंगे, I think इनका पहला दूसरा ही मैच है, तो आप चाहे तो मैक्स के साथ भी जा सकते हैं। कोई स्मॉल लीग में बड़ा रिस्क टेकर है, PSV क्लीन शीट के लिए जा रहा है, वो इन चारों डिफेंडर के साथ भी जा सकते हैं। मिडफील्ड में मैं संगारे शोली पिक करूंगा, इनके टैकलिंग इंटरसेप्शन नंबर बहुत ज़्यादा सॉलिड है। मेरे अकॉर्डिंग हर मैच में विदाउट गोल असिस्ट 25 प्लस पॉइंट दे सकते हैं अपनी टैकलिंग इंटरसेप्शन एबिलिटी से। अभी के लिए मैं संगारे के साथ जा रहा हूँ। वीरमान अटैकिंग मिडफील्डर है, बॉक्स टू बॉक्स आके गोल असिस्ट भी करता है, लेकिन इन्होंने ना गोल असिस्ट किए हैं जरूर है, वो इन्होंने एरेडिविसी में किए हैं जो कि डच लीग है, और वहाँ अपोनेंट एक दो हटाए थे, आई एक्स हटाते तो उसके अलावा बहुत ज़्यादा क्वालिटी वाला नहीं है। लेकिन जब भी इन्होंने यूरोपा लीग मैचेस खेले उतने गोल असिस्ट नहीं किए। आज अपोनेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है डिफेंसिव वाइज, तो मैंने अभी के लिए पिक नहीं किया, बट आपके लिए मिडफील्ड में ऑप्शन हो सकते हैं। अब मैं बाकोयोको को पिक नहीं कर रहा हूँ, कुछ खास नंबर्स नहीं लगे। अब मैं आपको दो मस्ट पिक प्लेयर बता दूँ, एक है टिल, इनकी न्यू साइनिंग है और अपने डेब्यू में ही हैट्रिक मार दी, और जिस क्लब से आए लास्ट सीजन वहाँ भी काफ़ी गोल मारे हैं, तो मैं अभी के लिए टिल के साथ जा रहा हूँ। और मैं गापको को भी श्योरली पिक करूँगा जो इनका टेलिस्मैन है लास्ट सीजन का, और इस प्लेयर के पीछे ना आर्सेनल जैसा क्लब भी पड़ा है, बहुत गोल्स मारते पिछले सीजन, डच लीग में भी यूरोपा लीग में भी असिस्ट भी किए थे, और लास्ट सीजन तो पेनल्टी भी ले रहा था। ऑल्दो अब ल्यूक डियोंग आ गए, ऐसा हो सकता है ल्यूक डियोंग पेनल्टी टेकर हो, बट मैं बहुत ज़्यादा श्योर नहीं हूँ। मैं अभी के लिए फॉरवर्ड में गापको के साथ जा रहा हूँ। और अगर आप ड्रॉ के लिए जा रहे हैं या PSV विक्ट्री के लिए जा रहे हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन रहने वाले हैं। फॉरवर्ड सेक्शन में इस सीजन इनके मेन फॉरवर्ड होंगे ल्यूक डियोंग, जो पिछले सीजन बारसा में खेलते थे, आपको याद होगा, बहुत फ्रस्ट्रेट किया था इन्होंने, लेकिन ये क्रूशियल टाइम में ना मैचेस भी इन्होंने एक दो जिताए थे बारसा को। अच्छे स्ट्राइकर हैं, क्वालिटी सर्विस मिलेगी, फिनिश कर देंगे, हेडर में सॉलिड है, लेकिन अगर गोल असिस्ट नहीं आना, एक तो बहुत स्लो है, विदाउट गोल असिस्ट ज़्यादा पॉइंट नहीं देते हैं। अभी मेरी टीम कुछ ऐसी बनी थी कि मेरे पास इनके लिए पिक करने के लिए स्पॉट नहीं था, मैंने पिक नहीं किया है, बट आप श्योरली जा सकते हो। उसके लिए क्या करना होगा, आपको मिनामिनो को ड्रॉप करना होगा, तब आप इनको पिक कर पाएंगे, क्योंकि फॉरवर्ड में मैं बेनियदर हो गया और गापको हो गया, इन दोनों को श्योरली पिक करने वाला हूँ। एक स्पॉट है तो यहाँ पे एक फिफ्टी फिफ्टी कॉल लेना मिनामिनो और लूक डियोंग का। अब लूक डियोंग के लिए ये सीजन और ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, एक तो वर्ल्ड कप ईयर है, अपनी जगह नीदरलैंड टीम में सीमेंटेड करना चाहेंगे, तो यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंग इस सीजन इनके मतलब इस सीजन ये खुद से जाएंगे कि अच्छा परफॉर्मेंस करे, एक्स्ट्रा मोटिवेटेड भी रहेंगे तो भी अच्छा कर सकते हैं, और फिनिशिंग वगैरह तो अच्छी करते हैं, तो आपको लगता है आज अच्छा करेंगे पिक कर लेना। फिलहाल के लिए मैंने पिक नहीं किया बिकॉज मैच मोनेको के होम में मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट वो है, तो अभी के लिए मैं मिनामिनो के साथ जा रहा हूँ। फिलहाल ये PSV Eindhoven की प्रोबेबल इलेवन थी, यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी टेकर इनके लास्ट सीजन गापको थे, लेकिन अभी मैं फिफ्टी फिफ्टी हो गया हूँ because Luuk de Jong भी आ गए, हो सकता है सीनियर प्लेयर है, इनको पेनाल्टी लेने को मिल जाए, एक फिफ्टी फिफ्टी रहेगा गापको और लूक डी योंग में। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, या मैं slightly two one Monaco victory के साथ जा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे टू वन PSV के भी चांसेस हो सकते हैं। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने मोनाको के लिए, मैंने एक उनके डिफेंडर होवर लिए, आप इनके प्लेस में मैक्स ले सकते हैं। मैंने एगुलार और एनरिक दो मोनाको के फुल बैक लिए, और मैंने मारिपन के यहाँ पे जो उनके सेंटर बैक है मोनाको के मारिपन उनको पिक किया है, और मैंने यहाँ PSV के गोलकीपर और होवर मैंने बता दिया ये पिक किए हैं। यहाँ मैंने संगारे लिए PSV के डिफेंसिव मिडफील्डर, उनकी न्यू साइनिंग टिल नहीं जिन्होंने डेब्यू में आईएक्स के अगेंस्ट हैट्रिक मारी, गापको लिए हैं। मैंने यहाँ बेनियदर लिए, गोलोविन लिए, और मेरे पंट पिक रहेंगे मिनामिनो। आपको लगता है ल्यूक डियोंग अच्छा करेंगे, सिंपली मिनामिनो को हटा के आप यहाँ पे ल्यूक डियोंग को पिक कर लेना। कैप्टनसी के मुझे सेफ ऑप्शन बेनियदर लग रहे हैं वन वन ड्रॉ में। अगर आपको लग रहा है अपोनेंट भी मारेगा, गापको एक बहुत अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन है, टिल डिसेंट ऑप्शन है। अगर आप लूक डियोंग पिक कर रहे हैं चाहे तो उनको भी ले सकते हैं। अगर आप मोनाको विक्ट्री के लिए जा रहे हैं, आप बेनियदर कैप्टन करके मिनामिनो, गोलोविन या वोलैंड खेलते हैं उनको वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। डिफेंस में सायो हेनरी का ऑप्शन है। अगर आप बड़े रिस्क टेकर है, PSV विक्ट्री के लिए जा रहे हैं, गापको टिल, गापको या लूक डियोंग, ये कॉम्बिनेशन आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विद फाइनल अपडेट्स आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।